ये ईसा से लगभग 500 साल पहले की बात। विशाल Persian साम्राज्य अपने चरम पर था। Persia के सम्राट डेरियस को यह मुगालता था कि ईश्वर उनके साथ है। डेरियस ने जितना बड़ा साम्राज्य खड़ा किया था उतना पहले नहीं देखा गया था। सिंधु नदी के किनारे से लेकर नील नदी तक सिर्फ फारसी झंडा लहरा रहा था। उस दौर में किसी भी राजा के पास इतना साहस नहीं था कि वो फारस की सेनाओं से टक्कर ले सके। जिस राज्य पर फारसी घेरा पड़ता उसका सीधा सा मतलब होता आत्मसमर्पण करना है। डेरियस का मन पूरब से भर गया था, वो पश्चिम जीतना चाहता था। उसने अब अपना रुख यूरोप की तरफ किया। उस समय यूरोप के Greece में सिटी स्टेट का दौरा हुआ करता था, मतलब वहाँ राज्य थे जो मॉडर्न चीज थी। इसमें मुख्य थे Athens, स्पार्टा और क्रांस। लेकिन आत्मसमर्पण शब्द ग्रीक शब्दावली में जुड़ा नहीं था, क्योंकि 20 साल पहले ही Athens ने अपने राजा हेपियस से छुटकारा पाया था। अब वो एक गणराज्य था, एक गणराज्य जो कि अपनी आजादी के लिए कुछ भी दांव पर लगा सकता था। पर डेरियस को दूसरों की डिक्शनरी बदलने की आदत थी। डेरियस पहले से ही Athens से खफा था। वजह थी लोनियन विद्रोह। लोनियन एशिया माइनर का छोटा सा ग्रीक टापू था जिसे 540 B.C में फारस ने जीत लिया था। 499 B.C में यहाँ पर एरिस्टागोरस के नेतृत्व में ग्रीक लोगों ने फारसी शासन के खिलाफ विद्रोह कर दिया। इस विद्रोह में Athens ने फारसी खेमे के खिलाफ अपने सैनिक भेजे थे। डेरियस भूला नहीं था इस बात को। उस वक्त के राजा मान और अपमान भूलते नहीं थे, न ही दोस्ती और दुश्मनी। ऐसी किंवदंती है कि हर रोज खाने के वक्त डेरियस का एक सेवक उसके कानों में फुसफुसाता था, Athens को सबक सिखाना है। डेरियस ने अपने सबसे भरोसेमंद जनरल Datis को इस सैन्य अभियान का जिम्मा सौंपा। Datis ने 600 जहाजी बेड़ों के साथ दक्षिणी यूबई खाड़ी में अपने लंगर डाल दिए। एरिट्रिया पर कब्जा महज औपचारिकता थी। इस तरह पहला ग्रीक सिटी स्टेट दुश्मन के कब्जे में था। Datis को अपनी सेना पर पूरा भरोसा था। पच्चीस हजार इन्फेंट्री, एक हजार घुड़सवार, कुख्यात फारसी इमॉर्टल माना जाता था कि ये मर नहीं सकते। और सीरिया के जानलेवा तीरंदाजों के साथ उसने मैराथन के मैदान में घेरा डाल लिया। साथ में था Athens का निर्वासित राजा हेपियस, जिसे उम्मीद थी कि फारसी सेना की मदद से वो अपना राज्य फिर से हासिल कर लेगा। Athens के पास अपनी रक्षा के लिए ज्यादा मौका नहीं था। उसने स्पार्टा के पास मदद की गुहार लगाई, लेकिन स्पार्टा ने यह कहकर मना कर दिया कि अभी वो अपने धार्मिक त्योहार मनाने में व्यस्त है। इस तरह मैराथन के मैदान में ग्यारह हजार सैनिकों के साथ Athens और अपने कमांडर मेल्टाइडिस के भरोसे खड़ा था। इसके साथ ही भरोसा था उनको अपनी रणनीति का, जिसको हपलान लाइन कहते थे। प्राचीन Greece के जंगोस एक खास किस्म के शील्ड का इस्तेमाल करते थे। इस शील्ड का नाम था हापलान। इस शील्ड की खासियत यह थी कि यह चमड़े के बेल्ट के जरिए हाथ में फंस जाती थी। यह शील्ड लकड़ी की बनी होती थी जिस पर पतला कांसा चढ़ा हुआ था। लंबी रियाज के चलते ग्रीक योद्धाओं के लिए यह लगभग हाथ के हिस्से जैसी ही बन जाती थी। इसके अलावा उस समय लंबे बालों का चलन था। ये दोनों हथियार मिलकर हापलान लाइन बनाते थे। शील्ड सैनिकों को तीर से बचाती थी और लंबे बाल दुश्मन को एक निश्चित दूरी से आगे नहीं आने देते थे। Datis ने पांच दिन तक घेरा डालकर रखा, पर दोनों तरफ से सिर्फ घूरा जा रहा था, कुछ हो नहीं रहा था। तो बड़ी सेना का मालिक होने के नाते Datis को ही कुछ करना था। अब Datis ने अपनी रणनीति को बदलने का फैसला किया। उसकी योजना थी कि जिस समय मेल्टाइडिस अपनी सेना के साथ मैराथन मैदान में उनके खिलाफ खड़ा रहेगा, ठीक उसी समय वो अपनी आधी सेना के साथ सीधा Athens पर हमला बोल देगा। मतलब Athens की सेना मैदान में और Athens Datis के कब्जे में। रात के अंधेरे में Datis ने अपनी घुड़सवार सेना और पंद्रह हजार की इन्फेंट्री को फिर से जहाजों में चढ़ा दिया। अपने बारह हजार सैनिक पीछे छोड़ दिए ताकि वो मेल्टाइडिस को मैराथन में उलझा कर रखे।
मेल्टाडिस को Datis की योजना की जानकारी मिल गई। अब उसने सामने धर्म संकट की स्थिति पैदा हो गई। अगर वो मैराथन से पीछे हटता है तो Datis की बारह हजार की इन्फेंट्री Athens पर चढ़ाई कर देगी। अगर वो नहीं डटा अगर वो नहीं डटा रहता है तो उसके पीठ पीछे Athens दुश्मन के कब्जे में चला जाएगा। मेल्टाडिस ने हालात का मुआयना किया और अपने मन में एक ग्रीक शब्द दोहराया, कायरोस, माने कि यह मौका है। उसने उपाय खोज लिया। Datis ने अपनी विशाल सेना के हिसाब से ही मैदान चुना था। यह एक खुला तटीय इलाका। घुड़सवार सेना Datis के एक बेड़े के साथ Athens की तरफ कूच कर रही थी। इससे मेल्टाडिस की आधी चिंता समाप्त हो गई थी। अब उसे फिक्र थी तो सिर्फ सीरियन तीरंदाजों की। ये तीरंदाज टुकड़ी फारसी सेना की सबसे जानलेवा टुकड़ी थी। वो 300 गज के घेरे में खड़ी किसी भी जिंदा और 300 गज के घेरे में खड़ी किसी भी जिंदा फौज को फोत करना इसके लिए चुटकियों का काम था। मेल्टाडिस ने तय किया कि उसकी सेना 300 गज की यह जानलेवा दूरी तोड़कर तय करेगी। अपनी भारी आर्मर के साथ ग्रीक सेना ने यह कर दिखाया। ये एक करिश्मा था। मेल्टाडिस ने इस जंग में एक और जुआ खेला। रिवायती तौर पर कोई भी इन्फेंट्री बीच से सबसे ज्यादा मजबूत और किनारों से कमजोर होती थी। मेल्टाडिस ने यह समीकरण उलट दिया। इससे फायदा यह हुआ कि उसकी सेना के दोनों किनारे मजबूती के साथ दुश्मन के खिलाफ टिके रहे और केंद्र धीरे धीरे पीछे हटता चला गया। इस ट्रूप फॉर्मेशन से यह फायदा हुआ कि फारसी सेना अपने आप ग्रीक घेरे में फंसती चली गई। फारसी सेना चारों तरफ से घिर गई और फिर शुरू हुआ असली कत्लेआम। तीन घंटे के अंदर युद्ध खत्म हो गया। चौसठ सौ फारसी सैनिक ग्रीक भाले और तलवारों का शिकार हुए, बाकी भाग खड़े हुए। Athens ने महज एक सौ बानवे सैनिक खोए थे। मेल्टाडिस के पास दुश्मनों का पीछा करने का मौका नहीं था और न जीत की खुशी मनाने का समय। ग्रीक सैनिकों ने अपनी पीठ घुमाई और Athens की ओर रुख किया। उधर जब Datis अपने बेड़े के साथ Athens पहुंचा तो हैरान रह गया। मेल्टाडिस Athens की दीवार पर खड़ा इसका इंतजार कर रहा था। मेल्टाडिस को समझ में आ चुका था कि उसके पास सुस्ताने का समय नहीं था। अगर वो थोड़ी भी देर रुकता तो मोर्चे पर जीतने के बावजूद युद्ध हार जाता। ग्रीक सैनिक अपने भारी भरकम आर्मर पहने हुए पूरी रात चलते रहे। इस थका देने वाली यात्रा के बाद सुबह वो Athens की दीवार पर अपने देश को बचाने के लिए पूरी शक्ति के साथ खड़े थे। Datis के पास Marathon के कत्लेआम की खबर पहुंच गई। वो इतना पस्त हो गया कि अपने सैनिकों को किनारे पर उतारने की हिम्मत न जुटा पाया। उसने Athens के सामने जहाज से तीन चक्कर लगाए और हमेशा के लिए फारस लौट गया। जिस समय Marathon में युद्ध हो रहा था उस समय एक जगह से दूसरी जगह संदेश भेजने का आम जरिया हुआ करते थे, पैदल संदेशवाहक। किस्सा यह है कि मेल्टाडिस ने अपनी इस चीज का संदेश देने के लिए एक सैनिक को चुना। नाम था फिलिपीडस। फिलिपीडस बिना रुके दौड़ते हुए Athens पहुंचा और असेंबली के सामने जाकर चिल्लाया, नीनी केकामेन, माने हम जीत गए। इसके बाद फिलिपीडस बेहोश होकर गिर गया और फिर भी नहीं उठा। इस किंवदंती का सबसे पहला जिक्र प्लूटार्क के जरिए मिलता है। इसके बाद Athens के लोग वहां के बैटल के लिए तैयार हो गए। फिलिपीडस इतना तेज भागा था कि फारस की सेना के पहुंचने से पहले पहुंच गया। यही नहीं, ग्रीक सेना भी पहले ही तैयार हो गई। फिलिपीडस इस युद्ध का विजेता था। ये थी कहानी Marathon युद्ध की। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट जरूर करें।